अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चीज़ paneerbhurji की रेसिपी। ये बहुत ही हेल्थी और यमी रेसिपी है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले जो हमारे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। चीज़ paneerbhurji बनाने के लिए हम चूल्हे की आंच को मीडियम रखेंगे। पैन में डालेंगे पाव कप तेल और इसे गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर डालेंगे दो चॉप की गई प्याज। प्याज को थोड़ा नर्म होने तक पकाएंगे। प्याज के सॉफ्ट होने पर डालेंगे एक टेबलस्पून चॉप किया गया अदरक, एक टेबलस्पून चॉप किया गया लहसुन, दो चॉप की गई हरी मिर्च, दो चॉप किया गया टमाटर और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे टमाटरों को सॉफ्ट करने के लिए। अब इसे दो मिनट भून लेंगे। इसे हमने दो मिनट भून लिया है और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम आंच को स्लो कर लेंगे और पैन में डालेंगे एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक हमने पहले भी ऐड किया है। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले ना जले और इसे स्लो पर एक से दो मिनट भून लेंगे।
अब इसमें ऐड करेंगे दो सौ ग्राम ग्रेट किया गया paneer. Paneer को मसालों के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चीज़ क्यूब। चीज़ क्यूब को हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसे चपाती, पराठा या पाव किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। अब हम इसमें गार्निश के लिए थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे। cheesepaneerbhurji तैयार है। इसी पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा बटर और इसे मेल्ट कर लेंगे। बटर में डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता और चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम पाव को रखकर अच्छी तरह से सेक लेंगे। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।